कलेजी फित्रा जो के यह पर मस्ट होता है घर पर बनता है पता क्या होता है जब बनती है तो कलेजी पी सख्त हो चुकी होती है और स्पेशली ग्रेवी वाली कलेजी कैसे बनाते हैं यह मैं बताऊंगी आप असलाम अलेकोम वेलागतो कुकी यू कें दू इक प्रेस पर इजी करें जल्दी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और बल आइकन पर भी अचा यह एक लेजी ओधिना है दो थे यह ठीक है और मैंने इंको अलग लग कर लिया क्यूंकि अलग लग को करने वाली हुमें दो बड़े प्रेस चाहिए और टू अनियन बर्स चाहिए देन वन टेबिस्पून जिंजर टू टेबिस्पून भी डाल सकते हैं एक कप योगर्ट है यह फ्रीज हुआ है इसलिए असे लग रहा है पांचे हरी मिर्चे है उससे जादा कम कर लें आपकी मर्जी है वन टेबिस् गोन ओल यह जोगे आप यूज करते हैं वो डाल लीजिए आँच आपने तेज कर लेनी है और इसमें लंग्स आड़ करने है और इनको फ्राय करना है कोई पांच को मिनट तक खूब तेज आँच पर ठीक है उसके बाद इसमें हम डाल देंगे बाकी के हमारे जो करेंगे पानी सारा इसका अपना ही है we are not going to add additional water प्यास शामिल करेंगे लेसन अद्रक हरी मिर्चे नमक लाल मिर्च और हल्दी लाल मिर्च मैंने थरी कम डाली है हरी मिर्चे क्योंके काफी डाल ली है हमने इसके बाद हम इसको कवर करके रख देंगे इसको अपने ही पानी में गलने के लिए इनको था टाइम चाहिए था गलने के लिए दही डाल दी अब मैंने कलेजी जो है वह जल्दी गल जाती है and lungs take bit longer to get done so we need to cover it and we need to let it cook until they get soft lungs अब गल चुके हैं बिलकुल done हो गए है लेकिन इसमें पानी था जिसको मैंने तेज आंच पे सुखा लिया है और इसके बाद इसकी ऐसी शकल हो गई है अब मैंने इसमें कलेजी डाल दी है और अब फिर से मुझे तेज आंच करके इसको भूनना है अगर ये लगने लगे ता आप बेशक पानी का एक छीटा लगाते हैं साथ साथ लेकिन आपने तेज आंच पे ही कलेजी को भूनना है जब तक के कलेजी का भी पानी खुश्क और आल्मोस्ट इसी प्रोसीजर में प्रोसेस में वो गल जाएगी ना लेट में चेक कितनी इसमें कसर एगी है ओके इस दन अल्मोस्ट अब बेशक आप इसी तरह इसको खा लें अगर आपको थोड़ी सी ग्रेवी चाहिए या शोर्बा चाहिए तो फिर आप इसमें पानी डालेंगे अपने हिसाब से ज्यादा शोर्बा हम बिदानाना थोज़ादा पानी डालें और इस टोटली के आहर घर में अपने तरीके से खाया जाता है तो उसमें पानी अब हमने डाले नहीं इतना सरफ जितना हमें शोलबा चाहिए as such and then bring it to boil उसको बाल आने दें और उसको 5-6 मिनिट तक हलकी आज पर पकने दें जाके पानी का कच्छापन खत्म हो जाए now you can see oil has paid on the surface बहुत काम oil मैंने यूज किया था अब पिंच ऑफ गय मसाला उसमें डाल देंगे और हया धनिया कटा हुआ you can also add ginger slices in it and that's it मज़ेदार के लेजी हुआ ग्रेवी वाला तयार है yummy एद वाले दिन बिनाएं सब को खिलाएं खुद भी मज़े से खाएं और enjoy करें comment करके मज़े बताएं कि आपका क्या method है आप कौन सी recipe से के लेजी विट्रा बनाते हैं do subscribe my channel मेरे चैनल को subscribe करें इस वीडियो को फॉरण से like करें और share करें share के बटन पर click करें और जहां जहां आपके accounts है facebook पर, twitter पर वहाँ वहाँ इसको share करें और मेरे facebook पेज को भी like करें और instagram, twitter पर भी मुझे join करें इन सब के links description में है और मेरे चैनल की खास बात यह है क्यों आपको subscribe करना चाहिए क्योंके मेरे चैनल पर आपको डेली जो हमारे घरों में खाना बनता है उसकी सारी recipes हैं सिर्फ दावतों की या कोड में बर्यानियों की recipe नहीं है जो normal हम डेली cooking करते हैं घरों में वो सारी recipes भी मेरे चैनल पर available हैं